2023 में जमालपुर रेलवे स्टेशन का पूरी तरह से लुक बदल जाएगा। पैसेंजरों के लिए बेहतर सुविधा और अन्य विकल्प जैसी तमाम फैसिलिटी देखने को यहाँ से मिलेगी। यात्रा करने से पहले यह वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को शुरू करते हैं, उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए हैं सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल लंबे समय के बाद जमालपुर से सफ़र करने वाले यात्रियों को अब अन्य बड़े रेलवे स्टेशन के तर्ज पर यहाँ पर भी फैसिलिटी देखने को मिलेगी। हालांकि एयरपोर्ट पर जो मिलने वाली सुविधा है उससे हम कंपेयर नहीं करेंगे, लेकिन उससे कम भी यहाँ पर सुविधा नहीं मिलेगी आपको। दरअसल भारतीय रेलवे की ओर से कहा गया है कि दो महीने में पूरा हो जाएगा डीजल शेड में विद्युतीकरण का काम। इसके साथ ही बाढ़ प्रभावित रेलखंड पर डीआरएम ने भी जायजा लिया। इसके अलावा इसी दौरान कहा गया कि चार महीने में दो और नई लिफ्ट की मिलेगी सौगात, जिसका सुविधा पैसेंजरों को मिलेगा। नए साल में दोनों ही नया लिफ्ट चालू हो जाएगा। भारतीय रेलवे जमालपुर रेलवे स्टेशन पर यात्रियों की सुविधा का लगातार एक्सटेंशन तेजी से कर रही है। दिव्यांग व बुजुर्ग यात्रियों के लिए दो और नया लिफ्ट की सुविधा दी जा रही है। इसके अलावा जमालपुर रेलवे स्टेशन पर बंद पड़े रेलवे कैंटीन को भी चालू करने के लिए आईआरसीटीसी से संपर्क किया गया है, ताकि जल्द ही टेंडर की प्रक्रिया पूरी कर के इस कैटरिंग सुविधा को भी चालू किया जा सके। डीजल सेट में विद्युतीकरण का काम अंतिम चरण में है और दो महीने के अंदर विद्युत की आपूर्ति भी कर दी जाएगी। 2023 में जमालपुर रेलवे स्टेशन का लुक पूरी तरह से बदल जाएगा और स्टेशन के भवनों को नए रंग रूप से रंगने की प्रक्रिया भी चालू की जाएगी। नई लाइट के साथ व्यवस्था की जाएगी और प्लेटफॉर्म संख्या एक और चार से प्लेटफॉर्म संख्या दो और तीन पर जाना सुलभ हो जाएगा। प्लेटफॉर्म से सीधे रेलवे स्टेशन की तरफ बाहरी परिसर में स्थित वाहन स्टैंड से भी यात्री सीधा प्लेटफॉर्म पर पहुंच सकेंगे। नए फुट ओवर ब्रिज का निर्माण कार्य युद्ध स्तर पर चल रहा है। अगर आप यात्रा करते होंगे तो आपको नए फुट ओवर ब्रिज का काम देखने को मिलता होगा। डीआरएम ने इसके साथ ही कुछ और भी सुविधाओं का जिक्र किया है, जो कि आने वाले अन्य अपडेट में हम आपको बताएंगे। तो यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं, इस वीडियो को शेयर करें और अन्य ट्रेनों के अपडेट के लिए हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब।